हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि कुछ दिन पहले China के गवर्नमेंट का माउथपीस मतलब ग्लोबल टाइम्स के तरफ से एक रिपोर्ट पब्लिश करते हुए एक तरीके से इंडिया को धमकाने का कोशिश किया गया था, जहां पे ग्लोबल टाइम्स के रिपोर्ट में बताया गया था कि अगर इंडिया China के साथ कोई लड़ाई लड़ता है तो इंडिया को एक देश के साथ नहीं बल्कि टू फ्रंट या फिर उनके तरफ से तो एक तरीके से नेपाल को भी इसमें घसीटने का कोशिश किया गया और बताया गया कि इंडिया को तीन अलग अलग देशों के साथ लड़ना पड़ सकता है। पर दोस्तों, ग्लोबल टाइम्स भूल चुका है कि अगर इंडिया को तीन देशों के साथ लड़ना पड़ेगा, मतलब China, पाकिस्तान और नेपाल के साथ अगर लड़ना पड़ेगा, तो क्या China प्रस्तुत है टू फ्रंट या फिर उससे अधिक फ्रंट में लड़ने के लिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि China को कौन कौन सा देश का सामना करना पड़ सकता है और China का असल हकीकत क्या है और क्या China एक साथ इतने देशों का सामना कर सकेगा। दोस्तों, आप सबको पता ही है कि China भारत के साथ कभी भी प्रत्यक्ष लड़ाई लड़ना नहीं चाहता है, बल्कि अपने कुछ पाले हुए भौंकने वाले जानवरों को भारत के साथ लड़ाने का कोशिश करता है, जिनमें पाकिस्तान सबसे प्रमुख है, जबकि आजकल तो नेपाल के जो प्रधानमंत्री है वो भी इन कैटेगरी में धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। पर अगर ऐसा कभी होता है कि इंडिया और China के बीच में लड़ाई हो तो नेपाल का तो कह नहीं सकते, लेकिन पाकिस्तान जरूर इसमें कूदेगा और ये लड़ाई दो फ्रंट के लिए हो सकता है और भारत पहले से ही ऐसे लड़ाई के लिए अपने आप को प्रस्तुत भी कर रहा है। पर China का मामले को देखें तो आपको पता चलेगा कि China को दो फ्रंट में नहीं बल्कि मल्टी फ्रंट लड़ाई के लिए अपने आप को तैयार करना चाहिए, जिनमें भारत के अलावा America, Japan, Australia, Vietnam, Taiwan, Philippine और ब्रुनेई जैसे देश शामिल है। दोस्तों, इन देशों में से ज्यादातर देश ही China के हरकतों के वजह से परेशान हैं और China जिस तरीके से भारत के जमीन को हड़पने का कोशिश कर रहा है, लगभग उसी तरीके से इन देशों का जमीन भी हड़पने का कोशिश कर रहा है। साउथ China सी के अंदर डिस्प्यूट हो या फिर ईस्ट China सी में जापान के आइलैंड हो, China का नजर हर एक के जमीन के ऊपर है, इसीलिए China का बॉर्डर डिस्प्यूट भी हर एक देश के साथ है। हाल ही में एक रिपोर्ट में तो ये भी बताया गया था कि China का डिस्प्यूट लगभग अपने हर एक पड़ोसी, इवन अपने समुद्री सरहद के साथ लगे हुए देशों के साथ भी है, जिसका संख्या चौदह से अधिक है। और अगर भारत के साथ ऐसा कोई झड़प होता है तो इनमें से बहुत सारे देश आगे आके China के साथ लड़ाई छेड़ सकता है, क्योंकि इन देशों के पास भी तब एक मौका मिल जाएगा कि China का इन बॉर्डर डिस्प्यूटों को सेटल कर दिया जाए और China द्वारा जिन एरिया के ऊपर कब्जा करके रखा हुआ है या फिर जिन एरिया को कब्जा करने के लिए प्रयास किया जा रहा है उसे भी China के हाथ से छुड़ा लिया जाए। दोस्तों, एग्जाम्पल के रूप में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से अमेरिका द्वारा साउथ China सी के अंदर अपने डिप्लॉयमेंट को बढ़ाया गया है और अमेरिका का साथ देने के लिए ऑस्ट्रेलिया और जापान भी एक कदम आगे आ चुका है। इवन जापान का मामला तो इन दोनों देशों के तुलना से भी काफी आगे बढ़ गया है, जहां पे जापान द्वारा हाल ही में China के विरुद्ध अपने मिसाइल डिफेंस सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइलों को भी तैनात कर दिया गया है।
आप सब लोगों को पता ही होगा कि ईस्ट China सी के अंदर जापान का जो सांकाकू आइलैंड है, उसके ऊपर China का नजर है और China की तरफ से इसे अपना आइलैंड कहा जाता है। पर ऐतिहासिक रूप से देखें तो ये जापान का आइलैंड है और China इसे इलीगली हथियाना चाहता है और इसी वजह से China की तरफ से आए दिन जापान के समुद्र के क्षेत्र में अपने जहाज, कोस्ट गार्ड का पेट्रोलिंग बोट और मछुआरे जहाजों के अलावा फाइटर एयरक्राफ्टों को भी भेजा जाता है, जिसके ऊपर जापान बारीकी से नजर भी रखता है और जरूरत पड़ने पे उसे उस एरिया से मार के खदेड़ भी देता है। और इस बार जापान की तरफ से चाइनीज फाइटर एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए अमेरिका से खरीदा हुआ PAC-3 system मतलब पेट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टमों को तैनात किया गया, जो खाली एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल सिस्टम नहीं है बल्कि एक तरीके का बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, जो करीबन 100 किलोमीटर दूर तक किसी भी हवाई खतरे को न्यूट्रलाइज कर सकता है। इसके अलावा अगर जापान के ऊपर China द्वारा किसी तरीके का कोई भी हरकत किया जाता है तो जापान उसे भरपूर तरीके से जवाब देने के लिए अपने बैलिस्टिक मिसाइलों को भी तैनात कर चुका है, जिसके रेंज में China के शंघाई से लेके बीजिंग तक है और China को इसके लिए भी अभी प्रस्तुत होना चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा ताइवान के मुद्दे को लेके आप सब लोगों को पता ही है कि ताइवान किस तरीके से एक अलग देश होने के बावजूद China के हरकतों के वजह से अपने आप को एक अलग देश प्रूव करने में असफल हो रहा है। ताइवान के पूरा का पूरा देश के ऊपर ही China अपना दावा रखता है और China का कहना है कि ये कोई अलग देश नहीं बल्कि China का ही प्रोविंस है। पर असल में देखें तो ताइवान एक पूरा पूरी अलग देश है जिसे बहुत सारे देशों द्वारा रिकॉग्नाइज भी किया जाता है और China के कहावे पे कुछ देशों के द्वारा अभी तक उसे रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है, लेकिन ऐसे सौ के अधिक देश है जो China को अलग और ताइवान को अलग देश मानते हैं। और दोस्तों, महामारी के दरमियान China की तरफ से जिस तरीके से ताइवान को हथियाने के लिए अपने हरकतों को किया गया, उसके बाद ताइवान भी काफी ज्यादा नाराज है और हाल ही के दिनों में ताइवान के द्वारा China के बहुत सारे जहाजों को भी सीज किया गया है और साथ ही साथ फाइटर एयरक्राफ्टों को भी अपने एरिया से खदेड़ दिया गया था। इससे आप लोगों को पता चल रहा होगा कि दुनिया का ध्यान अगर भटक जाएगा तो China ताइवान के ऊपर कब्जा भी कर सकता है और इससे ही बचने के लिए ताइवान भी लगभग एक मौके का तलाश कर रहा है कि कब China थोड़ा कमजोर हो या फिर किसी और फ्रंट में लड़ाई में बिजी हो जाए ताकि ताइवान अपने आप को एक अलग देश का दर्जा दे पाए। इसके अलावा है Vietnam. दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि China का अगर सबसे बड़ा दुश्मन कोई है तो वो है Vietnam, जिससे China एक बार लड़ाई भी हार चुका है और वो लड़ाई बुरी तरीके से हारा था। Vietnam एक छोटे देश होने के बावजूद China के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट रखता है और China उसके ऊपर जितना बार भी चढ़ाई करने का कोशिश किया है उतना बार ही China को मुंह की खाना पड़ा। साउथ China सी के अंदर भी Vietnam के आइलैंडों को लेकर China का इलीगल दावा है और इसी वजह से आए दिन China द्वारा अपने जहाजों को Vietnam के क्षेत्र में भेजा जाता है। इवन अगर Vietnam के जहाज उन क्षेत्र में रहता है तो China द्वारा उसे डुबाने का भी प्रयास किया जाता है और हाल ही में ऐसे दो जहाजों को China द्वारा डुबा भी दिया गया था। Vietnam China के ऊपर काफी ज्यादा नाराज है और Vietnam के कहने पे ही अमेरिका द्वारा साउथ China सी के अंदर Vietnam के क्षेत्र के अंदर पेट्रोलिंग और अपने जहाजों को भी भेजा जाता है। ऐसे में अगर Vietnam को भी मौका मिलेगा तो वो China के खिलाफ एक लड़ाई छेड़ सकता है और आप सबको पता ही होगा कि Vietnam साउथ China सी के अंदर एकमात्र ऐसा देश है जो India का एसेस साउथ China सी के अंदर दिया है और इसी वजह से भी China Vietnam के ऊपर नाराज है। तो Vietnam को भी अभी एक मौके का तलाश है कि कब China किसी और फ्रंट में लड़ाई में बिजी हो जाए ताकि वो अपने डिस्प्यूट को सेटल कर पाए। इवन Vietnam के मामले को देखे तो Vietnam तो ऐसे भी अगर डिस्प्यूट ना भी होता तो भारत के पक्ष में China के खिलाफ जरूर अपना महाज को खोल देता।
और दोस्तों इस समय में खाली इतने देश नहीं बल्कि नेटो के मेंबर और यूरोप के देश भी China के ऊपर काफी ज्यादा नाराज है, क्योंकि China की तरफ से महामारी को जिस तरीके से फैलाया गया और जिस तरीके से यूरोप के अंदर इस महामारी की वजह से लाखों लोग मारे गए, उससे भी इन देशों के अंदर China के खिलाफ एक तरीके से नफरत पैदा हो चुका है और ऐसा नफरत खुल के उन देशों के अंदर भी फूट के आगे आ रहा है। और ऐसे सिचुएशन में अगर China किसी देश के साथ लड़ाई छेड़ने का कोशिश करेगा तो यूरोप के देश और नेटो मेंबर द्वारा China के ऊपर मिलिट्री प्रेशर खाली नहीं बल्कि ऐसा भयंकर डिप्लोमेटिक प्रेशर क्रिएट किया जाएगा कि China ना चाहते हुए भी सरेंडर करने में मजबूर हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि जो China India को टू फ्रंट वॉर के लिए धमकी दे रहा है वो China का हालत कैसा है और क्या China सच में इतने सारे देशों के साथ लड़ाई के लिए प्रस्तुत है? तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर ये आप लोगों को अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए, साथ ही साथ ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले। जय हिंद।